ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्बिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल ये राशिफले 30 मई 2021 रईवार का दिन है जैस्ट महा के चतूर्थी ति-थी इस दिन रहेगी उत्रासाडा नामक नक्षट्र मकर राशी में चंदर मा विध्यमान रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई सा भित होगा अगर किसी का शुब मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए क्योंकि राहुकाल में कोई भी शुबकार ये संपादित नहीं किया जाता है। ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है। दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा। धनलाप के सांसाथ का रिक्षितर में उन्नती तथा प्रगती के उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशिवालों का देनिक राशिफल बताने जा रहे हैं। इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखेगा। और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशिकी। आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे। आत्म अउलोकन में व्यतीत होगा। इससे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी। अर्थिक द्रश्टी से दिन उपलब्धी कारक है। धन लाब होगा। रुका हुआ पैसा मिलेगा। नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं। उपाई के रूप में मसूर की दाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ती को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। अगर कहीं पूंजी पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे। विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे। और उपाई के रूप में भागवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक तीन होगा, भगिशाली रंग आपका ओरेंज होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। धर्म और अध्यात्म के प्रति विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा। जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक इक्षारत था याने जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे। उपाय के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक छे होगा, भगिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं। सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे। अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत फेमिया चल रही है तो वो किसी के बीच बचाओ से या मद्यस्ता से दूर हो जाएगी। आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे। उपाय के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वतमन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा। भागिशा रहेगा। अपनी पढ़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी। दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा। पढ़ोसियों के साथ किसी बात को ले करके कहा सुनी या व्यचारिक मद्भेद उत्पन हो सकते हैं। किसी कर्मचारी की बलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक चार होगा। भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा। अब हम बात करते हैं कन्याराशी की। इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है। अब अपने अंदर अ सबी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए। उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा। भागिशाली रंग आपका लाल घर में बच्चों की किलकारी संबदित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है। संतान की उन्नति तथा प्रगती होगी नए वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है। प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है। उपाई के रूप में मीठ अच्छा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा। आपका भागिशाली अंक साथ होगा। भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा। अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की। बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के सा कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं। आपको मान सम्मान को भी बचा करकर रखने की आउशक्ता होगी। और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा। अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज रोज मर्रा की दिन चरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय वितित होगा। किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा। कुल मिलाकर के समय खुशनुमा रहेगा। रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना चाहिए। किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए। और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तू का डान किसी भी गरीव या जरवतमन यक्ति को करेंगे तो आपका डिन शुफलदा रहेगा। आपको मानसिक वा शारीरी रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे। कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा। कोछ समय से आपने जो लक्ष निरधारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है। अपने घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते ही कुम्पराशी की। आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है। कोई महत दिनों से आपको इंतजार था। अर्थी की सिदियां बहतर हो जाएगी। कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी। अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी। दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अं नेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक दो होगा। भागिशाली रंग आपका बादामी होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशी की। आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधि ना भी बनेगी। और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक चार होगा। भागिशाली रंग आपका नीला होगा। तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यह अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इस